हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Nisha and welcome back to Nisha's passion. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए एक डिफरेंट वीडियो लाई हूं। आज से आप लोगों को मेरे चैनल में एक डिफरेंट सेक्शन देखने को मिलेगा, जहां पे मैं अपलोड करूंगी मॉम्स रिलेटेड टॉपिक पे वीडियो। मैं एक होम मेकर हूं एंड एक मॉम भी हूं, तो मुझे तो घर संभालना पड़ता है। एंड आप लोगों को तो पता ही है कि एज ए होम मेकर या फिर एज ए मॉम घर में कितना सारा काम होता है संभालने के लिए, और इन सब कामों में हम अपने लिए टाइम ही नहीं निकाल पाते हैं। चाहे ऑफिस गोअर्स, वर्किंग वुमेन हो या फिर होम मेकर्स, किसी के पास आज टाइम ही नहीं है अपने आप को देने के लिए। आजकल बहुत ही बिजी लाइफ हो गया है और इसी बिजी लाइफ में अपने लिए टाइम निकालना बहुत मुश्किल हो रहा है। तो इस भाग दौड़ की ज़िंदगी में स्किन केयर करना, हेयर केयर करना या फिर अपने बालों को सुखाने के लिए भी टाइम नहीं है हमारे पास। तो हमें ना सब कुछ क्विक क्विक चाहिए। और अगर बालों को सुखाने की बात करें तो hairdryer यूज़ करना एक बिग सोल्यूशन है आजकल की भाग दौड़ की लाइफ में। तो मैं यूज़ करती हूँ 1200 वाट का Philips hair dryer. तो मैं इस hairdryer को ना छः साल से यूज़ कर रही हूँ। जी हाँ, आपने सही सुना, छः साल से मैं इस hairdryer को यूज़ कर रही हूँ। मैंने 2017 में इसको परचेस किया था एंड आज भी आपके सामने मैं इसको यूज़ कर रही हूँ एंड मैं बहुत ही हैप्पी हूँ इस hairdryer को यूज़ करके। ये hairdryer मेरे लिए बहुत बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, तो सोचा आपके साथ मैं इस hairdryer का review शेयर करूँ। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Philips hair dryer के बारे में। तो ये देखिए, मैं यूज़ करती हूँ Philips hair dryer H P eight one two zero slash double zero और ये ट्वेल्व हंड्रेड वाट का है। कलर बहुत ही ब्यूटीफुल है, पिंक एंड वाइट का कॉम्बिनेशन है, तो मुझे तो बहुत पसंद है। एंड ये पुराना हो गया है क्योंकि मैं इसको ना छः साल से यूज़ कर रही हूँ, तो आप समझ सकते हैं कितना पुराना hairdryer है ये। एंड आज भी नया जैसा ही है, आप देख सकते हैं। इस hairdryer के साथ एक नोज़ल है जिसको आप रोटेट कर सकते हैं और चाहे तो इसको आप रिमूव करके भी यूज़ कर सकते हैं। बट I think इसको रिमूव करके हेयर ड्राई करना ठीक नहीं है, क्योंकि अगर हम इसको रिमूव करके हेयर ड्राई करेंगे ना तो इसमें बाल फंसने के चांसेस रहते हैं, और अगर हम नोज़ल लगा के हेयर ड्राई करेंगे ना तो बाल फंसने की कोई चांसेस नहीं है एंड साथ ही में अच्छे से ब्लो ड्राई भी कर पाएंगे। तो देखने में तो बहुत ही क्यूट है ये hairdryer एंड इसमें ना three flexible pre selected drying settings है थ्री डिफरेंट नीड्स के लिए। तो अभी तो ऑफ है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं first, second and third option आपको मिलेंगे। फर्स्ट में कूल एयर फ्लो आपको देंगे, सेकंड में आपको मीडियम हॉट एयर फ्लो मिलेगा एंड थर्ड में वेरी हॉट एयर फ्लो आपको मिल जाएंगे।
इसमें है thermo protect temperature setting and cool air setting for extra gentle dry. तो कूल एयर सेटिंग में आप बच्चों को हेयर ड्राई कर सकते हैं और मीडियम फ्लो जिसमें है उसमें आपको थोड़ा सा हॉट एयर फ्लो मिलेगा, जिसको मैं यूज़ करती हूँ हेयर ड्राई करने के लिए। एंड थर्ड ऑप्शन में जो बहुत ज़्यादा गर्म फ्लो आपको मिलेंगे ना, वो बहुत ज़्यादा गर्म होते हैं, अगर आपको नीड है तो आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें जो कॉर्ड है, कॉर्ड लेंथ है 1.5 मीटर। तो मेरे पास जो hairdryer है वो बहुत ही पुराना hairdryer है, छः साल से यूज़ कर रही हूँ। तो कॉर्ड का हालत देखिए, बिल्कुल कलर चेंज हो गया है hairdryer से। तो कोई बात नहीं, बट अभी भी नया जैसा ही परफॉर्म कर रहा है ये hairdryer, तो मेरे लिए बहुत ही यूज़फुल है। इस hairdryer में है foldable handle for easy portability. तो इस हैंडल को अगर हम फोल्ड कर सकते हैं ना, तो ये हमारे लिए बहुत आसान हो जाता है। अगर हम कहीं बाहर जा रहे हैं या फिर घर में भी आप इसको इजीली फोल्ड करके रख सकते हैं। इसमें है फर्स्ट एयर सेटिंग एंड इसका कॉम्पैक्ट डिज़ाइन मुझे बहुत पसंद है। ये hairdryer मेरे लिए बहुत यूज़फुल है। और इस hairdryer का कॉस्ट भी ज़्यादा नहीं है, बहुत ही सस्ता है ये hairdryer. इसका एमआरपी है वन टू फोर फाइव रुपीज़। सो आप आइडिया कर सकते हैं, मुझे ये वन टू फोर फाइव रुपीज़ के अंदर ही मिल गया था एंड मैं इस hairdryer को छः साल से यूज़ कर रही हूँ। और अभी मैं आपके साथ बात करूंगी हेयर ड्राई करने से पहले हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले तो हमें हेयर ड्राई करने से पहले एक हीट प्रोटेक्टिंग सीरम लगाना चाहिए। मैंने ऑन कैमरा सीरम लगाना भूल गई थी, तो मैंने ऑफ कैमरा सीरम लगा लिया है। और दूसरी बात है, हेयर ड्राई करते समय ना पहले टिप से स्टार्ट कीजिए, मतलब हेयर लेंथ या फिर हेयर टिप्स में हेयर ड्राई करना स्टार्ट कीजिए। एंड कभी भी बालों के जो रूट है वहाँ पे हेयर ड्राई मत कीजिए। अगर हम रूट्स पे गर्म हवा लगाएंगे ना तो हेयर फॉल हो सकता है या फिर हेयर डैमेज हो सकता है। और ब्लो ड्राई करते समय hairdryer को थोड़ा सा दूर रखिए। मैं जब भी हेयर ड्राई करती हूँ अपने बालों को हिलाती रहती हूँ एंड hairdryer को भी हिलाती हूँ, ताकि डायरेक्ट किसी एक पर्टिकुलर पोर्शन में गर्म हवा ना लगे, उसमें हेयर डैमेज होने के चांसेस है। तो फ्रेंड्स, मैंने हेयर ड्राई कर लिया है और अभी मैं हेयर कोम करूंगी। आज की वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आई होप आज की जो वीडियो है वो आप सबको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है सो प्लीज़ लाइक कीजिए, दूसरों के साथ शेयर कीजिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Stay happy and healthy. See you again in the next video. Bye bye.